दक्षिर भारत की करिश्माई नेता जैललिता जैराम अब हमारे बीच नहीं रही। फिल्मी जगत की ग्लैमरस कोडिया से जैललिता कैसे बन गई आयरन लेडी आये देखते हैं ये रिपोर्ट। उनकी मददकार बनकर उतरी। ये सफर शुरू तो खुश्नुमा महौल में हुआ था लेकिन उस वक्त के साथ साथ उन्हें तप्ती भट्टी में जलना पड़ा। इरारे की पुकता जैललिता का होसला हमेशा बुलंद रहा और इसकी छाप उनके जिन्दगी में भी साफ देखी गई। किसी के लिए अम्मा बनी तो किसी के लिए आयरन लीटी। सिल्वर स्प्रीन से राजनीती के गलियारे का चमकता हुआ नाम बनने के लिए अम्मा ने काफी संखर्च किया। अम्मा ने 1982 में सियासत के गलियारे में कदम रखा। जैललिता के करीबी MGR ने 1981 में उन्हें अपनी पार्टी AIA-DMK का सदस्य बनने का न्योता दिया और इसी के साथ ही जैललिता के राजनीतिक जीवन की शुरुवात हुई 1982 में AIA-DMK की सदस्य बनी और फिर इन्होंने यहां से पीशे मुड़कर कभी नहीं देखा 1982 में उन्होंने अन्ना दुरुमक की सदस्य ग्रहन की और 1983 में पार्टी की प्रचार प्रमुख बन गई और विधायत भी उन्होंने अपना पहला चुनाव तिरुद चेंदूर सीट से जीता MG राम चंदरन ने 1984 में उन्हें राज्य सभा भेजा फिल्मों की तरह ही राचनीती में भी जैललिता एक एकर सीडियां चर्ती चली गई इसी साल MGR के किड्नी खराब हो जाने के बाद जैललिता ने पार्टी को 1984 के विधान सभा चुनावों में जीत दिलवाने में एहम भूमे का निवाई जिसके बाद MGR ने तमिलनाडू के मुख्यमंत्री के रूप में तीसरी बार शपत ली लेकिन 1987 में जब MGR का निधन हुआ तो जैललिता बे सहारा हो गई उन्हें जब खबर मिली तो MGR को शधाजली देने के लिए घर की तरफ तोड़ी लेकिन घर के दर्वाजे उनके लिए बंद कर दिये गए उन्हें मातम के लिए इजाज़त नहीं दी गई लेकिन जैललिता ने हिम्मत नहीं हारी वह घर की पिछले दर्वाजे से MGR के पास बहुँच गई और 36 खंटे तक शफ के पास खड़ी रही विरोधियों को जैललिता का शफ के पास खड़ा होना नागवार गुजरा उनके साथ धक्का मुक्की की गई लेकिन वो सब कुछ सहती रही यहां तक की शवयात्रा के दौरान जैललिता को गाड़ी से धक्का दे दिया गया लेकिन वो डटी रही MGR के निधन के बाद उनके राजनीतिक उतरादेकारी के मुद्दे पर AIA-DM के दो हिस्सों में विभाजित हो गई इसका एक हिस्सा MGR की पतनी जानकी रामचंडरन संभाल रही थी और दूसरे की नेता बनी चैललिता MGR की मृत्यू के बाद जानकी रामचंडरन तमिलनाडू की पहली महिला मुख्य बंद्री बनी लेकिन वो सत्ता में एक महिने तक भी नहीं रह पाई जब ततकालीन प्रधान मंत्री राजीव गांधी ने आर्टिकल 356 का इस्तिमाल कर सरकार को बरखास्त कर दिया इसके बाद के विधान सभा चुनावों में जानकी रामचंडरन के नेत्रतो वाली AIA-DMK की हार हुई जानकी रे राजनीती से सन्यास ले लिया और AIA-DMK के दो विभाजित हिस्से वापस एक हो गए और जाय ललिता तमिलनाडू विधान सभा में विपक्ष की नेता बनी तमिलनाडू की सियासत में 25 मार्च 1989 के दिन विधान सभा में कुछ ऐसा हुआ जिसने जाय ललिता को जगजोर कर रख दिया और उस घड़ना से नाराज जया ने प्रतिग्या ली कि जिस दिन ये जगए महिलाओं के लिए सुरक्षित हो जाएगी उसी दिन वो विधान सभा में कदम रखेंगी और शायद इसी जिद ने जया को अम्मा बना दिया 25 मार्च 1989 का दिन जाय ललिता के जीवन में काफी अपमान फरा रहा सत्ता पक्ष यानि डेमक के सदस्यों और अन्ना दुरुमक के सदस्यों के बीच सदन में हाता पाई हुई और जाय ललिता के साथ जोर जबरदस्ती की कई अपनी भटी साडी के साथ जाय ललिता विधान सभा से बाहर आई और लोगों ने सत्ता पक्ष को इस खटना के लिए खुब कोसा यही वो दिन था जब जाय ललिता ने सदन से निकलते हुए कहा था कि दो मुखे मंतरी बन कर सदन में लोटेंगी वर्नान नहीं इसके बाद सियासत के उट ने ऐसी करवट ली कि सब कुछ पदल गया 1991 में राजीव गांधी की हत्या के बाद AIA-DMK ने कॉंग्रिस के साथ मिलकर विधान सभा चुनावों में हिस्सा लिया जिसमें AIA-DMK के को भारी सफल का मिली और जयललिता ने पहली बार तमिलनाडू की मुख्य मंतरी के रूप में शपत क्रहन की अपने जीवन के सफल के बारे में चर्चा करते हुए एक बार जयललिता ने कहा था मेरे जिन्दगी का एक तिहाई हिस्से पर मेरी मा का प्रभाफ रहा जिन्दगी के दूसरे तिहाई हिस्से पर MGR का मेरे जिन्दगी का सिर्फ एक तिहाई हिस्सा ही मेरा है मुझे इसे में बहुत सारे जिमेदारियों और कर्तव्यों को पूरा करना है 1991 में मुख्य मंतुरे बनने के बाद 1996 में हुए विधान सभाव चुनाव में जय ललिता को हार का मुँ देखना पड़ा लेकिन तब तक जय ललिता एक मजबूत राजनीती खस्ती बन चुकी थी 1996 में DMK के सत्ता में आते ही दिसंबर में ब्रश्चचार के एक मामले में जय ललिता को 30 दिनों के लिए नियाए खिरासत में ले लिया गया था इस मामले में सन 2000 में हाई कोट ने निचली अदालत के इस पैसले पर रोक लगा दी थी लेकिन तमाम कानूनी दाव पेज खेलने के बाद जय ललिताथ 2001 में एक बार फिर मुख्य मंत्री बनने में सफल हुई इसके बाद तीसरी बार उन्होंने 2 मार्च 2002 को कुर्सी संभाली और 12 मई 2006 दग कुर्सी पर काबिज रही साल 2011 में जब 11 दलो के गडबंदन ने चौदवी राज्य विधान सभा में बहुमत हासिल किया तो जय ललिता चौथी वार मुख्य मंत्री बनी इस दोरान पुराने आए से अधिक संपत्ते के मामले में 2014 में बैंगलोर की विशेश अदालत ने उन्हें 4 साल की जेल और 100 करोड रुपे का जुर्माना लगाया था उस वक्त जय ललिता को जेल जाना पड़ा लेकिन अम्मा समर्थकों में उनकी लोग प्रियता कम नहीं हुई 2015 में उन्होंने पांच विवार मुख्य मंत्री के रूप में सूबे की कमान संभाली और अपने निधन तक तमिलनाडू की मुख्य मंत्री बनी रही तमिलनाडू की आरन लेड़ी अब हमारे बीच नहीं है जय ललिता के व्यक्तित्व के प्रभाव को कभी नहीं नकारा जा सकता उनकी नीतियां उनके संगर्ष और अपने पन ने लोगों को हमेशा उनसे बांधे रखा यही वज़ा है कि अम्मा के जाने पर पूरा तमिलनाडू रो रहा है आज बले ही जय ललता हमारे बीच नहीं लेकिनू की याद हमेशा लोगों की दिलों में सिंदा रहेगी दिखते रहें डिबी लाइफ